विपक्ष के नेता जयराम ठाकुर ने कहा है कि राज्य सरकार लोगों की समस्याओं के समाधान की दिशा में कई कोई कदम नहीं उठा रही है और लोगों की शिकायतों की कोई सुनवाई नहीं हो रही है। उन्होंने कहा कि पूर्व भाजपा सरकार ने लोगों की शिकायतें सुनने के लिए जनमंच कार्यक्रम शुरू किया था, लेकिन कांग्रेस सरकार ने इसे बंद कर दिया है। इसके अलावा मुख्यमंत्री हेल्पलाइन सेवा को भी राम भरोसे छोड़ दिया गया है और आज हिमाचल के लोगों की 11,000 से अधिक शिकायतें ऐसी हैं जिनकी सुध लेने वाला कोई नहीं है। विपक्ष के नेता ने कहा कि भाजपा प्रदेश के लोगों के साथ सरकार की इस तरह की मनमर्जी नहीं चलने देगी। जयराम ठाकुर ने कहा कि लोग मुख्यमंत्री और अन्य मंत्रियों की गाड़ी के सामने खड़े होकर न्याय मांगे, ये लोकतंत्र के लिए सही नहीं है। उन्होंने कहा कि सरकार को जन शिकायतों को गंभीरता से लेते हुए इनका तय समय में निपटारा करना चाहिए।